पाउसरा गुड मॉनी कीड़्स कैसे हो आप सारा अच्छे हो पता है बच्चो आज रों क्या पढ़ने वाले हैं आज रों मैं ऑक्टिविटी करेंगे क्या करेंगे एक्टिविटी करेंगे और अज़ए और लाइस किर नाम है एक प्लेट लिए है, टू बोल्स लिए है और एक स्पून लिया है, स्पून जो है हमको छोटा से यूज़ करना है, ठीक है, समझ में आया आको, देखो बच्चो यहाँ बोल जो है, इसमें मैंने राइस लिए है, याल यह यह है, राइस लिए है, आप देख सकते हो, और यह हो, जो है, बहुत एमटी है, कैसा है, खाली है, इसमें कुछ है क्या, नहीं, इसमें मैंने कुछ भी रहा हुआ, नहीं है, अभी, एक्टिविटी करनी कैसे है, देखो, टैया हो, आप सब एक्टिविटी करनी के लिए, तो शुरू करें, यहाँ एक्टिविटी के लिए, हम 3 fingers का use करना है middle finger, thumb finger, index finger और middle finger समझ में आया को इन fingers का इस्तमाद करके हमें spoon को hold करना है और rice में डालना है, ठीक है? इससे scooping केते हैं, क्या करें? scooping केते हैं देखो scoop करना है और दूसरे बोन में जो की खाली है उसमें pour करना है means डालना है scoop करना है और डालना है rice को spoon में लेना है और दूसरे बोन में डालना है इस activity से क्या होगा? बच्चे को concentration बढ़ेगा और eye-hand coordination भी बढ़ेगा ठीके समझ में आया आपको अभी लेखो activity करते समय हमें song भी बोलना है क्या बोलना है? song बोलना है तो शुरू करें कैसे लगा आपको song? अच्छा लगा? अभी लेखो थोड़ा सा राइस बचा हुआ है वहाँ भी हम क्या करेंगे? स्कून में लेकर दुसरे बोल में डाल देंगे ठीक है? ध्यान से हमें activity करनी है क्योंकि हमको राइस को नीचे नहीं गिरने देना है ठीक है? ध्यान से हमें यह activity करने है थोड़ा सा राइस बचा हुआ है वह भी हम स्पून में लेंगे और दूस्ते बोल में डालेंगे यहाँ एक्टिटी आपको घर पे अच्छे से करनी है थोड़ा सा बचा हुआ है वह भी हम लिकाल स्पून में लेंगे और दूस्ते बोल में डालेंगे बीख रहा है बच्छों आपको पहले जो था पहले नो यहां Was it घे राएस और इस तरह से आपको ऐड़नर छूपनी है उसका सब्सक्टी